Hello guys, welcome to the channel Digishala JEE NEET. और मुझे उम्मीद है कि आपको ये जो क्वेश्चन का जो सीरीज चल रहा है वो काफी पसंद आ रहा होगा। इससे आपको ये पता चल पा रहा होगा कि आखिर इस क्वेश्चन सीरीज से हम लोग किस तरह से ट्रिक को समझते हैं, कैसे हम लोग क्वेश्चंस को बहुत ही कम समय के अंदर बहुत ही अच्छे कॉन्सेप्ट को अप्लाई करके कैलकुलेशन को कम करके हम लोग यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। सो, इस क्वेश्चन सीरीज के साथ साथ अगर आपका कोई भी सजेशन है तो आप यहाँ पर कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताइए। और अगर आपको कोई पर्टिकुलर सीरीज की जरूरत है, कोई लेक्चर की जरूरत है, कोई अगर कहीं पे किसी भी मतलब टॉपिक की आपको जरूरत है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, हम उसको जल्द से जल्द इस लेक्चर सीरीज को कवर करने की कोशिश करेंगे। सो, इसी के साथ हम लोग आज का क्वेश्चन देख लेते हैं। सो, आज का क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है ये। अगर देखा जाए तो इसके अंदर क्या है, देखिए दो तीन कॉन्सेप्ट यहाँ पे दिमाग में रखना है। हाउस होल्ड ब्लीच यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पर केआई के साथ इसको मिक्स किया गया है, एसिटिक एसिड के साथ मिक्स किया गया है। बोलता है कि इसका टाइट्रेशन करवाया गया। ये जो है आपका रेडॉक्स टाइट्रेशन का क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलता है। और अगर बहुत स्पेसिफिक अगर बोला जाए तो ये आपका आइडोमेट्रिक टाइट्रेशन के ऊपर का क्वेश्चन है। क्या है ये? Iodometric titration. अब ये क्या होता है ये आपने जरूर पढ़ा होगा, अगर नहीं भी पढ़ा होगा तो इसको मैं यहां पर थोड़ा सा ब्रीफली एक्सप्लेन कर देता हूं। तो इसके अंदर करना क्या होता है, देखिए यहां पे क्या होता है कि आइडोमेट्रिक टाइट्रेशन के अंदर हम लोग क्या करते हैं कि यहां पर अगर इस रिएक्शन के मदद से ही आप चलेंगे तो देखिए ये मेरा ब्लीचिंग पाउडर हो गया। हाउस होल्ड ब्लीच का मतलब ब्लीचिंग पाउडर, एसिटिक एसिड के साथ इसका रिएक्शन कराया गया। तो यहां पर रिएक्शन में क्या हुआ, कैल्शियम यहां पर एसीटेट बनाया, यहां पे क्लोरीन गैस यहां रिलीज हुआ और यहां पर आपका क्या हो जाएगा, ये आपका H2O यहां पर फॉर्म हो जाता है। अब देखिए यहां पे क्या कॉन्सेप्ट लगाना है इसको मैं बताता हूं, पहले समझते हैं। ब्लीचिंग पाउडर को हम लोग एसिटिक एसिड में डालते हैं और वहां से Cl2 निकलता है। आप इस रिएक्शन को जरूर दिमाग में रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। जब हम लोग परसेंटेज ऑफ क्लोरीन निकालते हैं किसी कंपाउंड के अंदर तो इस समय एसिटिक एसिड के माध्यम से हम लोग जरूर जाते हैं। तो इस चीज को दिमाग में रखिए, ब्लीचिंग पाउडर एसिटिक एसिड के साथ मिक्स हो रहा है और यहाँ पे क्लोरीन यहाँ पे निकल रहा है। अब आइडोमेट्रिक टाइट्रेशन अब स्टार्ट होता है। क्या होता है कि आइडोमेट्रिक टाइट्रेशन के अंदर हम लोग यहाँ पर एक सब्सटेंस लिए हैं, ठीक है, जो कि क्लोरीन है, इसको हम लोग पोटेशियम आयोडाइड के साथ मिक्स करते हैं। अब पोटेशियम आयोडाइड के साथ जब मिक्स करते हैं तो जो Cl2 है वो आपका कन्वर्ट हो गया किसमें, KCl में, जिसमें क्लोरीन जीरो से कहां जा रहा है, माइनस वन के अंदर जा रहा है। और जो पोटेशियम आयोडीड आयोडाइड में जो आपका आई माइनस है वो आपका कन्वर्ट हो जाता है आयोडीन के अंदर। तो जो आयोडीन यहां से रिलीज होता है इसको फिर हम लोग हाइपो सॉल्यूशन के साथ मिक्स करते हैं। इसको हम लोग सोडियम थायोसल्फेट को हाइपो सॉल्यूशन बोलते हैं। तो यही जो आयोडीन है हमारा, जो फर्स्ट स्टेप यहाँ पे, ये वाले स्टेप को अगर हम माने फर्स्ट है मेरा, ये दोनों स्टेप क्या है, आइडोमेट्रिक टाइट्रेशन का हिस्सा है। आइडोमेट्रिक टाइट्रेशन में दो स्टेप होता है। हम लोग यहाँ पर एक सब्सटेंस लिए हैं, ठीक है। क्या ये बता सकते हैं कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है कि रिड्यूसिंग एजेंट है? बिल्कुल बता सकते हैं। देखिए क्लोरीन यहाँ पे कितना है, जीरो में है, यहाँ पे क्लोरीन कितना है, माइनस वन में है। इसका मतलब ये क्लोरीन का ऑक्सीडेशन स्टेट डिक्रीज हुआ है और ऑक्सीडेशन स्टेट डिक्रीज हुआ इसका मतलब इसका रिडक्शन हुआ। तो जो खुद को रिड्यूस करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बोलते हैं। तो ये हम लोग याद रखेंगे कि आइडोमेट्रिक टाइट्रेशन के अंदर हम लोग एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लेते हैं, उस ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को हम लोग केआई सॉल्यूशन में मिक्स करते हैं, उससे हमको आयोडीन यहाँ पर रिलीज होता है और ये जो आयोडीन रिलीज होता है इसको हम लोग हाइपो सॉल्यूशन में डालते हैं और हमारे पास ये रिएक्शन मिलता है। अब ये आप दिमाग में ये रखिएगा, हमको इसका अमाउंट निकालना होता है। टाइट्रेशन में हम लोग क्या करते हैं, किसी का अननोन का अमाउंट निकालते हैं, तो हमें यहाँ क्लोरीन का अमाउंट निकालना है, तो हम लोग क्या करेंगे, इसका ग्राम इक्विवेलेंट, इसका ग्राम इक्विवेलेंट और इसका ग्राम इक्विवेलेंट आपस में बराबर कर सकते हैं। लेकिन इसको करने से पहले हमें यह देखना होता है कि आयोडीन का यहां पर एन फैक्टर और यहां पर एन फैक्टर सेम है कि नहीं। अगर एन फैक्टर सेम होता है तो फिर आराम से हम क्या कर सकते हैं, इसके ग्राम इक्विवेलेंट को, इसके ग्राम इक्विवेलेंट को और हाइपो के ग्राम इक्विवेलेंट को बराबर कर देते हैं। तो जैसा कि हम लोग देख सकते हैं आयोडीन में आई का ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है, कहां से आया है, माइनस वन से। कितने का चेंज हुआ है, एक आयोडीन के लिए एक का चेंज हुआ है। यहाँ पे एक मोल में कितना आयोडीन है, दो है, क्योंकि आई टू है ये, तो यहाँ पर कितना एन फैक्टर हो गया, टू। ये हम एन फैक्टर का कैलकुलेशन हम लोग बहुत ही आराम से REDOX REACTIONS के अंदर करते हैं कि जितने का चेंज है, जीरो से माइनस वन, एक का चेंज, दो आयोडीन है, दो का टोटल चेंज हुआ और यही इसका एन फैक्टर बन गया। अब आयोडीन यहाँ पे है और यहाँ पर आई माइनस में है, तो यहाँ भी एन फैक्टर कितना हो गया, दो। तो अगर दोनों जगह पे आयोडीन का एन फैक्टर सेम है तो आप सीधा सीधा इसको और इसको आपस में बराबर कर सकते हैं ग्राम इक्विवेलेंट के लिहाज से। तो अगर हम ऐसा करें तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि यहाँ पर क्लोरीन का ग्राम इक्विवेलेंट जो है आपका किसके बराबर हो गया, हाइपो के बराबर हो गया। अब ग्राम इक्विवेलेंट निकालने का हमारे पास जो फॉर्मूला होता है, जो सबसे पॉपुलर फॉर्मूला है, वो एक होता है मोल इनटू एन फैक्टर और दूसरा होता है नॉर्मेलिटी इनटू वॉल्यूम। और वॉल्यूम किसमें होना चाहिए, नॉर्मेलिटी इनटू क्या, वॉल्यूम। वॉल्यूम किसमें होना चाहिए, एमएल में होना चाहिए। अब वॉल्यूम अब अगर एमएल में है तो इसको हम लोग एमएल में नहीं, सॉरी, यहाँ पर वॉल्यूम किसमें होना चाहिए, लीटर्स के अंदर होना चाहिए। वॉल्यूम अगर एमएल में है तो थाउजेंड से हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। थोड़ा सा आप समझ सकते हैं, थोड़ा सा कभी कभी एनवायरमेंट का असर आ जाता है जिसकी वजह से दिमाग अलबला जाता है, बोलना चाहते हैं कुछ और बुला जाता है कुछ और। तो यहाँ पे क्या है, एमएल यहाँ पे मान के चलिए कि आपका एमएल में रहेगा तो थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। तो ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालें, तो क्लोरीन का मोल इंटू क्लोरीन का एन फैक्टर। क्लोरीन का एन फैक्टर हम लोग बहुत प्यार से देख सकते हैं, अच्छे से देख सकते हैं, यहाँ पे टू लिखा हुआ है। क्लोरीन का एन फैक्टर देखिए यहाँ पे कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। कैसे आ जाएगा टू, लिखा हुआ तो नहीं है, लेकिन यहां से सोचिए एन फैक्टर कितना, जीरो है और माइनस वन, तो इसका एन फैक्टर कितना आ जाएगा, जीरो से माइनस वन, एक का चेंज, दो है टोटल तो दो का चेंज, तो इसका एन फैक्टर टू हो जाएगा।
ठीक है, तो यहाँ पर अगर ये टू हो गया तो अब देखिए mole into n factor two is equal to क्या हो गया, ये वॉल्यूम बटा में थाउजेंड कर देंगे क्योंकि लीटर चाहिए, और नॉर्मेलिटी यहाँ पे क्वेश्चन में हाइपो का नॉर्मेलिटी देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे इसका वॉल्यूम भी दिया हुआ है। ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ से हम लोग मोल निकाल लेंगे। और जब यहाँ से क्लोरीन का मोल आ जाएगा तो देखिए कितना मोल आ गया, 0.06। अब समझना क्या है, देखिए हमें क्या निकालना है, इस ब्लीचिंग का जो सॉल्यूशन है, हाउस होल्ड ब्लीच सॉल्यूशन है, उसका मोलारिटी निकालना है। अब सोचिए किसी भी चीज का मोलारिटी जब हम लोग निकालते हैं तो आखिर कैसे निकालते हैं, मोलारिटी इज इक्वल टू होता है मोल, किसका, सॉल्यूट का। तो ब्लीचिंग पाउडर का पहले मोल निकालेंगे, बटा में वॉल्यूम लेंगे, वॉल्यूम किसमें होना चाहिए, लीटर में, अगर एमएल में है तो क्या करेंगे, थाउजेंड से भाग लगाएंगे, यही थाउजेंड यहाँ पे आ जाता है। तो मोलारिटी के लिए क्या करना है, उसका मोल लेना है और बटा में वॉल्यूम इनटू में थाउजेंड करना है। अब ध्यान ये देना है कि यहाँ पर हमको ब्लीचिंग पाउडर का मोल चाहिए, जबकि हम निकाले किसका है, क्लोरीन का मोल। तो ऐसा क्यों, देख सकते हैं यहाँ पे इस रिएक्शन को बैलेंस कर दिया गया है। देखिए ग्राम इक्विवेलेंट का जब रूल लगाएंगे तो वहां पे बैलेंसिंग नहीं करेंगे, जैसे इसको और इसको हम लोग बैलेंस नहीं किए, इसको हम लोग बैलेंस कर देते, क्यों, चूंकि हमको मोल से मोल में जाना है तो इसको बैलेंस करेंगे। तो जब इसको बैलेंस करते हैं तो देखिए क्लोरीन का मोल और इसका मोल आपस में क्या हो गया, बराबर। तो अगर इसका एक मोल होगा तो इसका भी एक मोल, अगर इसका एक्स मोल होगा तो इसका भी एक्स मोल। तो क्लोरीन का मोल अगर 0.06 आया है तो क्या हम ये लिख सकते हैं कि ये किसका मोल है, ये है मोल ऑफ, ये है मोल आपका CaOCl2, इसका मतलब ये ब्लीचिंग पाउडर के मोल के बराबर है। और मोलारिटी कैसे निकलेगा, इसका मोल ले लेंगे, वॉल्यूम ले लेंगे और इनटू में क्या करेंगे, थाउजेंड कर देंगे और यहाँ से आंसर आ जाएगा आपका ये वाला। सो हमारा आंसर क्या बन जाता है, हमारा आंसर हो जाता है यहाँ पे आप देख सकते हैं सी वाला यहाँ पे आंसर हो जाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन था, इसके अंदर मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स यहाँ पे लग रहा है। मोलारिटी क्या होता है ये पता होना चाहिए हमको, आइडोमेट्रिक टाइट्रेशन में क्या कॉन्सेप्ट है ये पता होना चाहिए। आइडोमेट्रिक टाइट्रेशन का दो केस हम लोग पढ़ते हैं, कब, जब I2 का एन फैक्टर सेम हो तब, और जब डिफरेंट हो तब। तो ये सेम वाले पे चला गया और सेम वाले पे जब ये चला जाता है तो ऐसे केस में हम I2 का एन, मतलब एन फैक्टर जो निकल के आया सेम है अगर दोनों रिएक्शन में, तो I2 के ग्राम इक्विवेलेंट को यहां पर इग्नोर करते हुए हम डायरेक्ट इस ऑक्सीडाइजिंग एजेंट मतलब क्लोरीन को हाइपो के ग्राम इक्विवेलेंट के बराबर करते जाएंगे, यहां से आंसर हम लोगों को डायरेक्टली मिल जाएगा। सो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको एक्सप्लेनेशन काफी पसंद आया होगा, और अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और इसी के साथ जैसा कि मैं हर बार आपको रिमाइंड करवा रहा हूं कि हमारा जो ऐप है Digishala, स्पेलिंग को आप जरूर यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, ठीक है। ये और ये बिल्कुल डिफरेंट स्पेलिंग है, बट कोई बात नहीं, आप इस ऐप को यहाँ पे सर्च कीजिए Digishala द लर्निंग ऐप, इसको डाउनलोड कीजिए। उस ऐप के अंदर आप लाइव क्लास, जो फ्री टेस्ट सीरीज हमारा चल रहा है jee 2022 NEET 2022 का, उसको आप यहाँ से अवेल कर सकते हैं और आप डाउट क्लासेस की भी फैसिलिटी ले सकते हैं। और ये सब इंटायरली फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल निश्चिंत होके आप यहाँ पे अपने मतलब जो भी आपको मतलब ज़रूरत हो आप बिल्कुल वहाँ पे जाहिर कीजिए और उस तरह से आप चीज़ों को मतलब उस तरह के फैसिलिटी को आप अवेल कर सकते हैं। सो, इसी के साथ मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। So thank you guys and all the very best.